हेलो फ्रेंड्स, बहुत सारे दोस्तों का डाउट था, क्वेरी था कि Power Programmer में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। दोस्तों, Power Programmer एक इन्फोसिस का एग्जाम पैटर्न है जिसके थ्रू आप स्पेशलिस्ट प्रोग्रामर बनते हो। आ, ये दो तरीके से आप दे सकते हो। अगर आप फ्रेशर हो, अगर आप फोर्थ ईयर में हो तो through your college placement you can go for PP. The second way, अगर आप ऑलरेडी इन्फोसिस में काम कर रहे हो तो वहाँ पे आप थ्रू ब्रिज पोर्टल आप अप्लाई करके आप पीपी का एग्जाम दे सकते हो। जो Power Programmer का जो लेवल होता है, जो एग्जाम का लेवल होता है, बेसिकली तीन टाइप के क्वेश्चंस होते हैं और जिसका लेवल होता है इजी, मीडियम एंड हार्ड। इसी क्वेश्चंस पैटर्न को आज बेसिकली हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूं कि अगर आप किसी भी प्रोग्राम में कोडिंग करने जा रहे हो, it's not about only PP, आप किसी भी एग्ज़ाम को अगर आप सोच रहे हो तो जिस भी लैंग्वेज में आप कोडिंग करने जा रहे हो उसका बेसिक नॉलेज बहुत अच्छे तरीके से आपको आना चाहिए, आपको फील होना चाहिए उस लैंग्वेज के प्रति, राइट। The second way, अगर आप किसी भी क्वेश्चंस को करते हो तो ये ध्यान रखना कि ऑप्टिमाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ऐसा नहीं कि आपने किसी क्वेश्चन को चार फोर लूप लगाकर और आप उसको बना रहे हो। अगर उसमें आपका जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, अगर अगर मान लो कि अगर वो दो सेकंड ले रहा है और दो फोर दो फोर लूप लगाने से अगर वो एक सेकंड ले रहा है तो I think the first one is better. That is basically what we called as optimization, जहाँ पे आपका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कम हो जाए, सारे टेस्ट केसेस पास हो जाए और आपको एक अच्छा मार्क्स मिल सकता है वहाँ पे। The third point की intention to practice. Intention of practice मतलब कि आपको प्रैक्टिस करते रहना है। अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपका मैच्योरिटी लेवल और कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बूस्ट होगा, आपका थॉट प्रोसेस जो है वो काफ़ी इंक्रीज होने वाला है। ठीक है, अगर आप पीपी के थ्रू आप अगर आप स्टैक को देखोगे तो बेसिकली यहाँ पे पांच स्टैक होते हैं, Java full stack, dot net full stack, after that you can go for MERN, MEAN and big data. और बेसिकली जो यहाँ पे जो जो आपको वर्क दिए दिए जाते हैं that is basically development work. Most probably will get the development work. ठीक है, तो चलिए uh, कुछ क्वेश्चंस अपन देखते हैं जिसके बेस पे ही जो पीपी होता है ये आ, इनका पैटर्न होता है। जो पहला क्वेश्चन है that is minimum path sum in a grid. मतलब जैसे आपको टू डी एरे दिया रहेगा और उसमें क्या करना है आपको कि टॉप लेफ्ट से, मतलब यहाँ से बॉटम राइट पे आपको जाना है और आपको मिनिमम कॉस्ट फाइंड करना है। तो इस चीज़ को हम अच्छे तरीके से समझते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ये वाला जो हमारे पास चीज़ है इसको मैं क्या करता हूँ, इसको स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ और फिर मैं इसको समझाता हूँ।
अगर आपको इसका कोडिंग चाहिए तो that I can provide you. अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि आपको पहला लेंथ मतलब टॉप लेफ्ट और बॉटम राइट, ये हमारा हुआ। अब यहाँ से आप या तो लेफ्ट की तरफ जा सकते हो या बॉटम की तरफ जा सकते हो। आई I mean mean, आप लेफ्ट राइट जा सकते हो या टॉप बॉटम जा सकते हो, ऐसा डायगोनली आप नहीं जा सकते, राइट। और आपको मिनिमम कॉस्ट फाइंड करना है। समझते हैं, अगर मैं एक से तीन की तरफ जाता हूँ और तीन से एक की तरफ आता हूँ और फिर मैं ऐसे आता हूँ, तो क्या मैं यहाँ पे पहुँच गया? जी हाँ। तो अगर मैं इसका कॉस्ट निकालूँ तो one plus three plus one plus one plus one, that will be around तीन एक चार पाँच छः सात। क्लियर है? ठीक है, एक तो ये पहला वे हो गया। ठीक है, अब दूसरा वे अपन देखते हैं। दूसरा वे है, या तो मैं इस टाइप से आ सकता हूँ, इधर से टॉप लेफ्ट से राइट बटन पे। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो one plus one plus four plus two plus one, तो ये कितना हो जाएगा, चार पाँच छः सात आठ और एक नौ। ठीक है, अब ये दोनों में कॉस्ट किसका कम है, तो इसका कॉस्ट कम है, तो हमारा आंसर ये होना चाहिए। ठीक है, और भी हम देख लेते हैं पॉसिबिलिटी, इससे भी कुछ कम आ रहा है कि नहीं। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, अच्छा अपन ऐसे भी चल सकते हैं, एक से तीन गए, फिर तीन से पाँच आए, फिर पाँच से एक गए, फिर एक से एक आए, तो ये कितना हो जाएगा, एक तीन पाँच और एक, ये कितना हो गया, तीन एक चार एक पाँच पाँच दस, ये तो और ज़्यादा हो गया। और आप कैसे आ सकते हो, आप इस टाइप से भी आ सकते हो, इधर से आ गए, इधर चले गए, फिर इधर आ गए, फिर इधर चले गए। तो अगर आप ये वाला भी पाथ अगर आप लेते हो तो ये भी शायद ज़्यादा ही आ जाएगा, चार एक पाँच पाँच दस दो बारह एक तेरह, जो कि काफ़ी बड़ा है। तो हमने यहाँ पे देखा कि जो हमारा मिनिमम कॉस्ट है दैट इज सेवन, तो ये सेवन हमारा क्या होना चाहिए, आउटपुट में आना चाहिए। ठीक है, तो ये, ये हमारा क्वेश्चन है पहला वाला। तो इस क्वेश्चन को आप लोग ट्राई करना और आप कोशिश करना कि इस क्वेश्चन को बना, बाकी मैं इसका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि किस टाइप का पैटर्न पीपी क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है, राइट। तो एक बार मैं इस स्टेटमेंट को पढ़ दूं आपको। एम इंटू एन मतलब एक टू डी एरे दिया रहेगा और आपका काम क्या है कि find the path from the top left, that is from here, to bottom right, that is here, right, which minimizes the sum of all the numbers along its path. Basically आपको मिनिमम कॉस्ट फाइंड करना है। ठीक है, तो ये हमारा पहला क्वेश्चन हो गया। अच्छा, इस चीज़ को भी अपन देख लेते हैं, कुछ और हमारे पास इसका एग्जाम्पल है, ठीक है, ताकि आप और बेहतर तरीके से समझ पाओ। तो मैं एक और स्क्रीन ले लेता हूँ और चलिए इसको मैं क्या कर लेता हूँ, एक बार कॉपी कर लेता हूँ, इतना कर लेता हूँ कॉपी। ठीक है, तो सबसे पहले मैं सबसे पहले अपन इस वाले को समझते हैं।
ठीक है, मेरे को यहाँ से यहाँ पे जाना है तो ठीक अपन एक से दो पे जाएंगे, दो से तीन पे जाएंगे, तीन से छः पे जाएंगे, तो कितना हो गया, दो एक तीन तीन छः और एक छः और छः बारह। एक तो ये कॉस्ट हो गया। दूसरा तरीका क्या है, हम किस टाइप से जा सकते हैं, एक से हम चार पे गए, फिर चार से एक पे आए और फिर एक से छः पे गए, कितना हो गया, चार एक पाँच एक छः छः बारह, इधर से भी बारह आ रहा है। ठीक है, इधर से देख लेते हैं, तो मैं कलर थोड़ा चेंज कर लूँ। अगर अपन आते हैं एक से दो की तरफ, एक से दो की तरफ और दो से एक की तरफ और फिर यहाँ से यहाँ, तो अभी हमारा कितना कॉस्ट आ रहा है, दो एक तीन एक चार और छः चार दस। ठीक है, तो हमारा मिनिमम कॉस्ट यहाँ पे कितना आ रहा है, मिनिमम कॉस्ट हमारा आ रहा है टेन। तो हमारा जो आंसर होना चाहिए that is basically ten. यहाँ पे ट्वेल्व आ रहा है, एक सेकेंड, इसको मैं थोड़ा रन करके देख लूँ, शायद मैंने गलत लिखा हो, तो मैं इसको रन एज जावा एप्लीकेशन कर ले रहा हूँ। नहीं, टेन ही आएगा। ठीक है, ये टाइपो मिस्टेक है। So this will be basically ten. इसको मैं सही कर देता हूँ। तो आप समझ पा रहे हो क्योंकि अपने को एग्जैक्टली क्या फाइंड करना है, राइट। ठीक है, तो ना ही बारह होगा और, और आ, मतलब कोई भी बारह नहीं होगा। क्या आंसर हमारा होगा, हमारा आंसर होगा टेन। क्लियर है? ठीक है, अब हम इस क्वेश्चंस को देखते हैं। यहाँ पे भी हमारे पास टॉप सॉरी टॉप लेफ्ट है और ये बॉटम राइट है, राइट। तो यहाँ पे अपन इसको क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अगर अपन इधर से इधर आते हैं और फिर अपन इधर से इधर जाते हैं तो बताओ कितना हमारा कॉस्ट आने वाला है। तो ये काफ़ी ज़्यादा आएगा, चार एक पाँच छः तीन नौ दस चौदह अठारह बाईस देन छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस के करीब ये आने वाला है। That that is very high, right. हमें क्या दिख रहा है कि यहाँ से अपन यहाँ गए, फिर अगर अपन यहाँ गए और फिर अपन यहाँ गए तो अभी कितना आ जाएगा, काउंट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। इस केस में हमें दस मिल रहा है। अच्छा, और हम देखते हैं, अगर हम इस वाले को अगर हम फॉलो करें, यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए और यहाँ से यहाँ आए, तो फिर कितना आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये जीरो मतलब सात, ये आठ और एक ये नौ। तो जो हमारा मिनिमम कॉस्ट होने वाला है दैट इज बेसिकली नाइन. तो इस केस, इस इनपुट का हमारा जो आउटपुट आना चाहिए दैट इज नाइन. क्लियर है? तो इसका जो हमारा आउटपुट आना चाहिए दैट इज नाइन. ठीक है, अब इसके कोडिंग पैटर्न को थोड़ा देख लेते हैं। तो ये हमारा मिनिमम पाथ है और ये हमने तीनों आ, आ, हमने आ, ये इनपुट ले रखा है जो हम, आ, अभी हमने वहाँ पे देखा, राइट। और अगर मैं इसको रन करूँ तो आप यहाँ पे आउटपुट देख पा रहे होगे दैट इज़ सेवन टेन एंड नाइन, जो कि हमारे इस केस में भी आ रहा है सेवन टेन एंड नाइन। अब ये कैसे हुआ, आप इस चीज़ को पहले सॉल्व करो और फिर आपको मैं इसका सॉल्यूशन प्रोवाइड कर देता हूँ, ठीक है। चलते हैं दूसरा क्वेश्चन, और इसी टाइप के दोस्तों इसी इसी पैटर्न पे क्या होता है, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं पीपी में, ठीक है। Not exactly this one but इसी पैटर्न पे यही इनका एजेंडा रहता है। डायनेमिक प्रोग्रामिंग का यहाँ पे क्वेश्चन है, लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सब सब सीक्वेंस, मतलब आपको एक इंटीजर का एरे दिया हुआ रहेगा और उसमें से आपको longest strictly increasing sub sequence find करना है। मतलब क्या हुआ, इस चीज़ को समझते हैं। जैसे मैं क्या करता हूँ कि इसको यहाँ पे मैं कॉपी कर लेता हूँ, तो एक नया मैं यहाँ पे ओपन कर ले रहा हूँ, और ठीक है, इस चीज़ को अपन स्क्रीनशॉट इसको लेते हैं, ठीक है। अब समझते हैं कि एक्चुअली में ये बोल क्या रहा है, ठीक है। तो इसका, इसमें चार आंसर कैसे आ रहा है, इसमें चार कैसे आ रहा है और इसमें तीन कैसे आ रहा है, इस चीज़ को हम समझते हैं और फिर हम क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। ऐसा आपको एक sub sequence, longest sub sequence find करना है जो लॉन्गेस्ट हो और इसी एरे के अंदर क्या हो, निर्मित हो। तो अगर मैं यहाँ से चलता हूँ, चलो आप, आप समझने की कोशिश करना। सबसे पहले लिए मैं स्टार्ट करता हूँ दस, फिर क्या दस से लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग, राइट। सो दस से ज़्यादा क्या नौ है? नहीं, तो दस को अपन नहीं लेंगे। नौ से आगे बढ़ते हैं, या फिर आप दस को ले लो, चलो दस, दस के बाद हमारा इंक्रीजिंग कौन सा है, एक सौ एक। तो बताओ दस और एक सौ एक कितना हुआ नंबर, दो नंबर हुआ, ठीक है। अब इसको अपन हटाते हैं, अब कोई दूसरा लेते हैं। अब मैं लेता हूँ नौ, नौ ले लिया, नौ के बाद आ, हम किसको ले सकते हैं, एक सौ एक को ले सकते हैं, ठीक है। अठारह को नहीं लेंगे, क्यों? क्योंकि एक सौ एक से अठारह हमारा छोटा है, तो हमारा नौ और एक सौ एक हमारा एक पॉइंट बना, तो हमारा टोटल नंबर कितना हो गया, दो। एक और पॉइंट अपन लेते हैं कुछ, आ, अपन लेते हैं दो से चलते हैं, तो अपने हमने दो को सेलेक्ट कर लिया, दो के बाद हमारा पाँच आता है, पाँच के बाद तीन नहीं आता है, राइट, तो इसको हम नहीं लेंगे। हाँ, पाँच के बाद सात आएगा, सात के बाद एक सौ एक आएगा, ठीक है, और एक सौ एक के बाद अठारह नहीं आएगा। तो आप कितना हमारे पास हो गया, दो पाँच सात एक सौ एक, ठीक है। तो टोटल हमारा हमारे पास कितने हो गए, चार। अच्छा एक तरीका और था, दो पाँच सात और आप अठारह ले सकते थे, ठीक है, क्योंकि ये हमारा इंक्रीजिंग वे में है, राइट। सो दो पाँच एंड सेवन एंड एटीन, ये भी आपका एक ऑप्शन बन सकता है। तो आप देख रहे हो, आप इंक्रीजिंग वे में हम किसी भी सब सीक्वेंस को ले रहे हैं, आप इस चीज़ को ध्यान देना, और यही क्वेश्चन का मेन ट्रिकी पार्ट है, ठीक है। और भी हमारे पास क्या ऑप्शंस हो सकते हैं, इसको भी देख लेते हैं। जैसे कि अगर मैं लेता हूँ पाँच से अगर अपन चलते हैं तो क्या मैं पाँच को ले सकता हूँ? हाँ। उसके बाद सात और उसके बाद एक सौ एक, अठारह नहीं ले सकता। तो ये तो तीन हो गया ना, कोई कोई मतलब नहीं है। या फिर मैं ऐसे भी चल सकता हूँ, पाँच, सात और अठारह, ठीक है, इसको छोड़ सकता हूँ। पाँच, सात, अठारह, ये भी हमारे पास तीन ही है। यहाँ पे क्या पूछ रहा है? लॉन्गेस्ट, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अगर अपन तीन से अगर अपन स्टार्ट करें तो तीन को ले लेंगे, सात को ले लेंगे, एक सौ एक को ले लेंगे, ठीक है। क्या के लिए हमने तीन, सात, एक सौ एक, तो कितना बन रहा है हमारे पास? तीन ही बन रहा है। अच्छा, दूसरा तरीका क्या है कि हम तीन को ले लें, सात को ले लें और अठारह को ले लें, तो भी हमारे पास कितना बन रहा है? तीन ही वर्ड, तीन ही ले, सॉरी, ये नंबर्स आ रहे हैं। अच्छा, सात से क्या मैं बढ़ सकता हूँ? हाँ, बढ़ सकते हैं। सात से अपन एक सौ एक पे जा सकते हैं, तो सात और एक सौ एक ले लिया, तो ये कितना हो गया हमारे पास? ये हमारे पास दो ही नंबर हो गए। या फिर आप ले सकते हो सात से अट्ठारह, ये भी हमारे पास दो हो गए। तो बेसिकली आपने क्या समझा इस चीज़ से कि जो मैक्सिमम, जो लॉन्गेस्ट सब कंजिक्यूटिव सब सीक्वेंस है, बेसिकली हमें उसी को क्या करना है, फाइंड करना है। तो हमने देखा कि बेसिकली हमारे पास दो ऐसा सब सीक्वेंस आ रहा है जिसका मैक्सिमम जो, जिसका लॉन्गेस्ट लेंथ है दैट इज़ फोर. तो हमारा आंसर इस केस में क्या आना चाहिए? फोर आना चाहिए। आप समझ पा रहे हो? ठीक है। अब थोड़ा सा अगर आपने नहीं समझा तो इस क्वेश्चन को हम देखते हैं, ठीक है। तो इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जीरो से स्टार्ट करते हैं। तो जीरो से क्या मैं वन पे जा सकता हूँ? हाँ, वन पे जा सकते हैं। तो जीरो ले लिया, वन ले लिया। वन के बाद जीरो नहीं लेंगे क्योंकि वन से वो छोटा हो जाएगा। क्या थ्री को ले लूँगा? हाँ, थ्री ले सकते हैं। उसके बाद टू, नहीं टू को नहीं ले सकते क्योंकि टू थ्री से छोटा है। और उसके बाद थ्री को नहीं, क्योंकि कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पर हमारा तीन आ रहा है, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है कि आप एक से चलो, एक को हमने सेलेक्ट किया, उसके बाद क्या जीरो को ले सकता हूँ? नहीं, क्योंकि जीरो एक से छोटा है। तो आप तीन को सेलेक्ट कर सकते हो, हाँ, और उसके बाद इसको नहीं, कोई सेंस नहीं बनता क्योंकि दो छोटा हो जाएगा और तीन का तो कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे हमारा आ रहा है दो। अच्छा, एक चीज़ और है, आप जीरो से जा सकते हो क्या? हाँ, जीरो से चल सकते हैं। तो जीरो या तो आप तीन ले लो तो आपके पास ये हो जाएगा दो, या तो आप जीरो से चलो और आप दो पे चले जाओ और तीन पे चले जाओ, तो जीरो दो तीन, यहाँ पे भी तीन आ रहा है। अच्छा, एक चीज़ अब आप ध्यान दो, मैं जीरो को ले सकता हूँ, हाँ, उसके बाद वन को ले सकता हूँ, हाँ, और उसके बाद मैं इसको स्किप करके इसको ना लूँ, मैं टू को ले सकता हूँ, हाँ, और टू के बाद मैं थ्री को ले सकता हूँ, हाँ। तो हमारा जो लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस आ रहा है ये बेसिकली हमारा ये वाला है, ठीक है। और इसका लेंथ कितना है, कितने नंबर्स हैं, तो बेसिकली हमारे पास टोटल चार नंबर है, तो ये हमारा आउटपुट हो जाएगा। क्लियर है? एक और समझते हैं, जैसे हमारे पास है one two two three three, ठीक है। तो इसको स्टार्ट करते हैं।
वन से चलते हैं, ये तो सिंपल है। वन से मैं कहाँ पे जा सकता हूँ, मैं या तो वन से मैं थ्री ले सकता हूँ, तो यहाँ पे तो दो ही आ रहा है, या फिर आप क्या कर सकते हो, वन से आप टू पे चले जाओ और टू से आप कहाँ पे चले जाओ, थ्री पे चले जाओ, तो यहाँ पे जो आपको आउटपुट मिलेगा दैट इज़ थ्री। मतलब कि टोटल हमारा जो लेंथ है, टोटल हमारा जो नंबर है दैट इज़ बेसिकली थ्री। तो यहाँ पे हमारे पास थ्री आंसर हो जाएगा। होप सो कि you understand it, right. So इस क्वेश्चन को भी आप समझ पा रहे होगे। तो यहाँ ये बेसिकली डायनेमिक प्रोग्रामिंग का क्वेश्चन है, आप इसको डायनेमिकली इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो इसके कोडिंग पे अपन चलते हैं। तो बेसिकली इस, इस मेथड का क्या यूज है, तो बेसिकली ये आपको एक एरे लेगा, वन डी एरे लेगा और रिटर्न करेगा लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस जो uh, हमारे पास आ रहा है उसका लेंथ ये रिटर्न करने वाला है, राइट। तो इसको हम uh, देखते हैं। तो ये हमारा लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस है, ठीक है। तो ये हमारा, ये हमारे पास ऑप्शंस थे, ठीक है। अब इसको मैं रन करके दिखाता हूँ कि इसका आउटपुट क्या यही आ रहा है। तो मैं रन एज इसको जावा एप्लीकेशन करता हूँ, ठीक है। तो आपको जो आउटपुट आ रहा है that is four four and three. इसको भी आप सॉल्व कर सकते हो इस टाइप से, ठीक है। इसको भी आप कोशिश करो पहले खुद से सॉल्व करने का, आफ्टर दैट मैं ऑलरेडी मैं इसके सॉल्यूशन को प्रोवाइड तो करूँगा ही, ठीक है। तीसरे क्वेश्चन पे अपन चलते हैं, हैशिंग। इसको आप हैशिंग के थ्रू आप सॉल्व कर सकते हो, हैश मैप वगैरह का यूज़ करके। नहीं तो आप फोर ईच लूप भी, सॉरी फोर लूप भी लगा सकते हो, बट वहाँ पे थोड़ा सा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि आपको दो फोर लूप का यूज़ करना पड़ेगा। पहले क्वेश्चंस को समझते हैं और फिर इसके सॉल्यूशन की बात करते हैं। आपको एक एरे ऑफ इंटीजर दिया हुआ है, ठीक है, और आपको एक टारगेट दिया हुआ है। ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। और आपको फाइंड करना है कि दो ऐसा इंडेक्स आपको फाइंड करना है जिससे आपको जो टारगेट एलिमेंट है वो आपको मिल जाए। मतलब इसको हम समझते हैं। तो मैं एक नया पेज ले लूँ और इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। ये वाला है हमारे पास, ठीक है। और इस चीज़ को हम समझते हैं, ये काफ़ी इजी है, ठीक है। तो कुछ कुछ आपके इजी क्वेश्चंस में भी इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि आपको ऐसा दो इंडेक्स फाइंड करना है जिसका सम जो है ये टारगेट है। तो आपको इनपुट में बेसिकली दो पैरामीटर दिए होंगे। एक तो एरे लेगा जो कि एरे हमारा ये वाला होगा, और एक हमारे पास टारगेट होगा जो कि बेसिकली हमारा ये वाला होगा। और ये जो है ये हमारा बेसिकली आउटपुट है, ये हमारा क्या है, आउटपुट है। तो हमारा जो मेथड का जो प्रोटोटाइप होगा that will be let's say find sum index, इस टाइप से कुछ हमारा मेथड होगा जो कि आपको रिटर्न करेगा एक एरे।
जो कि आप रिटर्न करेगा एक एरे, और आर्ग्यूमेंट में भी क्या लेगा, दो पैरामीटर लेगा। तो first one will be array of integer and the second one will be target. Got it. अब इसको समझते हैं कि इसका आउटपुट हम किस टाइप से जनरेट कर सकते हैं। तो आप एक बात बताओ, इसमें कौन सा ऐसा दो नंबर है जिसका सम नाइन होगा? तो ऑब्वियस सी बात है कि दो और सात का हमारा सम होगा नाइन। अच्छा, ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे भी हमारे पास सात हो, उस केस में भी हमारा जो आउटपुट आना चाहिए that is this index and this index, because it is asking for the first coming index, right. तो दो और सात, अब बताओ दो का इंडेक्स क्या है दोस्तों? दो का इंडेक्स है जीरो और सात का इंडेक्स है one. That's the reason we are getting output as zero and one. ये भी सिंपल है, छः, छः हमारा टारगेट है, तो कौन सा दो नंबर को हम ऐड करेंगे कि छः आ जाएगा? तो क्या मैं तीन और दो को ऐड करूं? नहीं, पाँच आएगा। दो और चार को ऐड करने पे हमारा छः आएगा, तो हमारा इंडेक्सिंग हमारा जीरो वन टू, और जो हमारा नंबर है that is two and four. So हमारा जो आउटपुट होगा that is basically the index of one and two. Clear है? काफ़ी इजी क्वेश्चन है और इस चीज़ को आप सॉल्व कर सकते हो। बेसिकली आप दो फॉर लूप लगा के यूज कर सकते हो या single for loop and using hashing that is hash map. ठीक है, तो इसको भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो ये हमारा हो गया सब एरे सम इक्वल्स के। ठीक है, तो ये बेसिकली हमारा नहीं, ये नहीं है, हमारा है ये टू सम। ठीक है, ये वाला है। जैसे हमने यहाँ पे आउटपुट क्या देखा था जीरो वन, और यहाँ पे हमने आउटपुट क्या देखा था वन टू, और टारगेट हमारा नाइन एंड सिक्स है। अगर मैं इसको रन करूँ तो will get the same output that is zero one and one two. Clear है? और ये हमारा मेथड का पैरामीटर है। बेसिकली ये क्या ले रहा है, ये दो पैरामीटर ले रहा है और ये रिटर्न कर रहा है एक एरे ऑफ इंटीजर, राइट। तो यहाँ पे मैंने बेसिकली मैप यूज़ किया है और एक फॉर लूप यूज़ किया है। आप अगर मैप ना यूज़ करोगे तो आप डेफिनेटली फॉर लूप यूज़ कर सकते हो, पर आई थिंक uh, उसका जो टाइम कम्प्लेक्सिटी होगा थोड़ा सा ज़्यादा होगा इससे। ठीक है, क्योंकि अगर आप मैप यूज़ करते हो तो दिस इंटरनली यूज़ हैशिंग, और हैशिंग आपको मालूम है कि सबसे फास्टेस्ट डेटा स्ट्रक्चर माना जाता है, राइट। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बाइनरी सर्च ट्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको फाइंड करना है कि जो गिवन बाइनरी ट्री है क्या ये वैलिड है कि नहीं। तो दोस्तों binary tree, binary search tree basically क्या होता है, पहले इस चीज़ को हम समझ लेते हैं। ठीक है, तो अगर मैं बोलूं कि क्या ये मेरा एक बाइनरी ट्री है क्या? दो। अब दो के मतलब जो हमारा रूट नोड है उसके लेफ्ट में हमेशा जो चाइल्ड एलिमेंट होगा, दैट इज दो, जो लेफ्ट चाइल्ड होगा हमेशा क्या होगा, छोटा होगा, और जो राइट चाइल्ड होगा, होगा that is always greater than the root node, है ना। तो यहाँ से अगर मैं लिखूं वन और यहाँ पे मैं लिख दूँ थ्री, तो क्या ये हमारा एक बाइनरी सर्च ट्री है, क्या ये हमारा एक बीएसटी है? डेफिनेटली है, क्योंकि जो रूट नोड का लेफ्ट चाइल्ड है that is smaller than root node, and root node का जो राइट चाइल्ड है that is greater than root node. अच्छा, यहाँ पे अगर मैं फोर लिख दूँ, और सॉरी यहाँ पे अगर मैं, अगर यहाँ पे मैं लेट्स से टू लिख दूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिक्स, तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इस टू को जगह यहाँ पे नहीं मिलेगा, क्योंकि यह इस टू, ये टू जो है ये इस टू के इक्वल है, ना कि इसके, इससे बड़ा है। इससे बड़ा होना चाहिए तभी ये इस साइड में आएगा, ठीक है। तो ये हमारा बीएसटी नहीं है। अगर मैं इसकी बात करूँ two one and then, uh, let's say eight, ठीक है, और उसके बाद मैं बात करूँ सात और उसके बाद नौ, तो क्या ये हमारा बीएसटी है? हाँ, ये हमारा बीएसटी है। क्यों? क्योंकि जो हमारा रूट नोड है इससे लेफ्ट वाला छोटा है और राइट वाला इससे बड़ा है, और जो अ-, अब ये दोनों चिल्ड्रन के लिए ये रूट नोड हो जाएगा, और इसके लेफ्ट वाला इससे छोटा है और इसके राइट वाला इससे बड़ा है, और साथ ही साथ जो लेफ्ट, जो सॉरी, जो राइट वाले होना चाहिए, जो राइट के जितने भी रू-, अ, जो रूट नोड के राइट में जितने भी, अ, सब चाइल्ड हैं, चाइल्ड नोड हैं, दैट इज चाइल्ड नोड भी हो या सब चाइल्ड भी हो, सबको जो मेन हेड रूट नोड है उससे क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। तो ऐसा नहीं कि अगर मैं यहाँ पे लेट से अगर मैं ऐसे बनाता हूँ, यहाँ पे फोर लिख दिया, यहाँ वन लिख दिया, यहाँ मैंने थ्री लिख दिया, सॉरी, अ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ सेवन, और यहाँ पे मैं क्या लिख देता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टू। तो आपको ऐसा लगेगा कि सात से तो छोटा है दो, हाँ यहाँ तो, यहाँ तक तो सही है, लेकिन ये जो दो है ना ये चार से क्या है, बड़ा नहीं है, है ना। तो, तो जो हमारा रूट नोड है, जो हेड रूट नोड है, उसके राइट में सारे जितने भी एलिमेंट होंगे that is, that should be, that must be greater than this root node, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, क्लैशिंग हो जाएगा, ये गलत है, this is not a binary tree, ठीक है। तो आप समझ पा रहे हो कि what exactly the binary tree is, ठीक है। अब यहाँ पे समझते हैं कि क्या हमें करना है। तो बेसिकली हमें वैलिडेट करना है। वैलिडेट मतलब आपको बताना है, आपको एक ट्री दिया रहेगा और आपको बताना है कि ये वैलिड बीएसटी है या नहीं, दैट इज आपको रिटर्न करना है ट्रू इधर फॉल्स। तो यहाँ पे सबसे पहले अपन क्या करते हैं और आप किस टाइप से इसको फॉलो करोगे, तो सबसे पहले आप रू-, आप एक रूट नोड बनाओगे, ठीक है। तो ये रूट नोड बेसिकली क्या होगा, तो इसके पास दो तीन एलिमेंट होंगे। अच्छा, आप यहाँ से समझो सबसे पहले, ये, ये क्या है, एक नोड है। नोड के पास क्या है, एक लेफ्ट एलिमेंट भी है और एक राइट एलिमेंट है। मतलब कि ये नोड के पास एक प्रीवियस नोड भी है आप इस चीज़ को समझिए यहाँ से। अगर मैं इसकी बात करूँ तो इस नोड के पास ये हमारा टोटल क्या है, एक ट्री नोड है, इसको मैं ट्री नोड की तरह मैं डिनोट कर सकता हूँ, ठीक है। अब इस ट्री नोड के पास क्या क्या है, इसके पास जो लेफ्ट नोड है, लेफ्ट चाइल्ड नोड है, इसका ये एड्रेस होल्ड कर रहा है, राइट। तो इसके पास एक लेफ्ट ट्री नोड होगा, ठीक है। तो अगर मैं एक क्लास बनाने की बात करूं, अगर मैं एक क्लास बनाने की बात करूं ट्री नोड का, ठीक है, तो ये क्लास क्या क्या कंटेन करेगा आप मेरे को बताओ। सबसे पहले तो इसके पास डेटा है, तो एक इंटीजर नाम का मैं डेटा होल्ड कर लूंगा इसके पास। अब उसके पास इसके पास लेफ्ट, ये पॉइंट किसको कर रहा है, लेफ्ट चाइल्ड को, मतलब कि ये भी अपने आप में एक ट्री, ट्री नोड ही है, राइट। सो एक ट्री नोड भी है इसके पास, ठीक है, और ये लेफ्ट को क्या कर रहा है, होल्ड कर रहा है। उसी तरीके से राइट को भी ये होल्ड कर रहा है ना, तो एक ट्री नोड है, ऐसे मैं बोल सकता हूँ ट्री नोड है, और ये बेसिकली किसको होल्ड कर रहा है, राइट को होल्ड कर रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ को हम मैंने कैसे इंप्लीमेंट किया, इस चीज़ को हम देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक ट्री नोड बनाया है, ठीक है, आप इस चीज़ को समझो। इसके पास एक अपना वैल्यू होगा, एक लेफ्ट होगा और एक राइट होगा। और यहाँ पे मैंने इसका कंस्ट्रक्टर बना लिया है कि जैसे ही हम ट्री नोड बनाएंगे उसी टाइम हम उसका डेटा को क्या कर देंगे, पास कर देंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को हम समझते हैं यहाँ पे। अब आप ध्यान से देखो, मैं इस पूरे को क्या करता हूँ, मैं कॉपी कर लेता हूँ। तो मैं एक नया पेज ओपन करता हूँ और इस पूरे को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। यहीं यहीं तक इसको देखते हैं, या फिर ये पूरा कॉपी कर लो, ठीक है। अब ध्यान से आप देखो, सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला जो स्टेटमेंट है that is root हमारा क्या है, रूट हमारा दो है, तो मैंने दो ले लिया। अब जो रूट के लेफ्ट में है उसका जो नंबर है that is one, और जो रूट के राइट में है उसका जो नंबर है that is three. तो ये रूट है, इस रूट के राइट में थ्री है। अब ये पूछ रहा है, अब मैं अगर ये रूट वन को अगर मैं दे दूं इस मेथड को, is valid BST को, तो ये हमें क्या रिटर्न करना चाहिए? क्या ये एक वैलिड बीएसटी है? क्या ये एक वैलिड बाइनरी सर्च ट्री है? जी हाँ, तो ये आंसर होगा ट्रू। क्यों? क्योंकि इसके जो लेफ्ट चिल्ड्रन है that is lesser than, that is smaller than the root node, and the right children is greater than the root node. Clear है? अब दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि हमारे पास एक और रूट नोड है पाँच, ठीक है। उसके बाद इस रूट के लेफ्ट में मैंने क्या रखा है, इस रूट के लेफ्ट में मैंने रखा है एक, और इस रूट के राइट में मैंने रखा है फोर।
रूट के राइट में मैंने रखा है फोर, ये तो यहीं पे गलत हो गया क्योंकि फोर हमारा इससे क्या होना चाहिए, ये फोर क्या है, इससे बड़ा है या छोटा है, इससे छोटा है, जबकि जो हमारा राइट चाइल्ड है रूट का, that should be greater than the root node itself. तो यहीं पे ये क्या हो जा रहा है, फॉल्स हो जा रहा है। तो यहीं पे हमारा जो मेथड होगा ये रिटर्न कर देगा फॉल्स। ठीक है, कुछ और अभी हम सॉल्व करेंगे एग्जाम्पल को तो हम देखते हैं। ठीक है, पर आप क्वेश्चन समझ पा रहे हो राइट, कि हमें क्या फाइंड करना है। हमें एक एक इज वैलिड करके एक बीएसटी हमारे पास होगा। ठीक है, ये मेथड होगा इज वैलिड बीएसटी, ये बेसिकली रूट नोड लेगा और ये बताएगा कि ये जो पर्टिकुलर ट्री है ये बाइनरी सर्च ट्री है या नहीं है। ठीक है, तो इसके कोडिंग पे चलते हैं। तो वैलिड बाइनरी सर्च ट्री, ठीक है, तो ये हमारा पहला है। तो पहले हमने पास किया टू, उसके बाद लेफ्ट में दिया वन और राइट में दिया थ्री, तो ये हमें ट्रू रिटर्न करना चाहिए। और दूसरे का ये फॉल्स आ रहा है, उस चीज़ को भी हम अपन चेक करते हैं। ठीक है, तो पहला ट्रू है और दूसरा फॉल्स है। ठीक है, पर यहाँ पे थोड़ा सा डेटा मैंने चेंज किया है, इस चीज़ को थोड़ा सा अपन देख लेते हैं यहीं पे, एक मिनट। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, आ, एक नया पेज ले लेते हैं या फिर यहीं पे चल लेते हैं, सॉरी, इस चीज़ को थोड़ा सा अपन कॉपी कर लेते हैं या यहीं पे इसको देख लेते हैं। ये क्या है, sorry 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 my bad, one minute, यहाँ पे इसको ले लिया और फिर अपन चलते हैं इस पे और फिर यहाँ से चलते हैं इस पे। ठीक है, अब हमें क्या लेना था, ये वाला, इसको देखना था। यहाँ पे हमारा रूट नोड क्या है, पाँच, क्लियर है। अब इसके लेफ्ट में हमने क्या रखा है, वन को, और इसके राइट में हमने क्या रखा है, सेवन को। क्या यहाँ तक ये बाइनरी सर्च ट्री है? हाँ, यहाँ तक ये बाइनरी सर्च ट्री है। तो हमारा ये तीन स्टेटमेंट कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद क्या बोल रहा है, रूट के राइट के लेफ्ट में, ये रूट हो गया, ये रूट का राइट हो गया, और इसके अगर हम लेफ्ट में जाएं तो कौन सा वैल्यू हम रख रहे हैं यहाँ पे, आठ। क्या ये बीएसटी है? नहीं, ये बीएसटी नहीं है। क्यों? क्योंकि जो आठ है ये सात से छोटा होना चाहिए, मतलब ये जो चाइल्ड एलिमेंट है ये अपने रूट से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, एज वेल एज जो मेन रूट है उससे क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। मेन रूट से तो बड़ा है पर अपने रूट से क्या है, ये क्या है, सॉरी अपने रूट से ये छोटा होना चाहिए, पर ये अपने रूट से क्या है, बड़ा है। तो इस केस में ये हमारा आंसर आ जाएगा फॉल्स। यहाँ पे अगर कोई सेवन से छोटा वैल्यू होता तो उस केस में हम आगे बढ़ सकते थे, पर यहीं पे ये हमारा बीएसटी क्या हो गया, फॉल्स हो गया। क्लियर है? ठीक है, अब हम चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ठीक है, और मैंने इसको किस टाइप से बनाया है तो इस चीज़ को देख लेते हैं। तो ये हमने ये इज वैलिड बीएसटी नाम का एक मेथड बनाया है और यहाँ पे हमने इसको कॉल किया है और इंटरनली भी मैं इसको कॉल कर रहा हूँ, दैट इज़ यहाँ पे रिकर्सिव कॉल हो रहा है और उसके बेस पे ये हमारा आउटपुट प्रोड्यूस कर रहा है। तो आप कोशिश करो पहले खुद से इसको सॉल्व करने का, एंड आफ्टर दैट मैं ऑलरेडी सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर ही रहा हूँ। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज लास्ट क्वेश्चन। ये डायनेमिक प्रोग्रामिंग का है, एडिट डिस्टेंस। इस, इसको बहुत थोड़ा सा ध्यान से समझना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा सा ट्रिकी है। यहाँ पे आपको दो वर्ड दिया रहेगा, ठीक है, आपको पहला वर्ड से दूसरा वर्ड बनाना है। ठीक है, इस चीज़ को हम अच्छे तरीके से समझते हैं दो तीन एग्जाम्पल से। मतलब पहला वर्ड जो भी है उसको मैनिपुलेट करके, उसको मॉडिफाई करके आपको वर्ड टू जनरेट करना है। पर आपके पास सिर्फ तीन ही ऑपरेशन है। आप क्या क्या कर सकते हो, या तो आप एक कैरेक्टर इंसर्ट कर सकते हो, या तो आप एक कैरेक्टर डिलीट कर सकते हो, या फिर आप एक कैरेक्टर को रिप्लेस कर सकते हो। मतलब इस चीज़ को हम समझते हैं एग्जाम्पल से। तो सबसे पहले आप यहाँ पे चलते हैं। यहाँ पे मैंने बहुत सारा एग्जाम्पल लिया हुआ है। तो इसका जो आ, मैं क्लास का नाम है दैट इज एडिट डिस्टेंस. ठीक है, अब यहाँ पे चार पांच मैंने आ, इसके एग्जाम्पल इसलिए ले रखे हैं क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। आ, आप दो तीन एग्जाम्पल के बेस पे आप इसको समझ पाओगे, राइट। तो सबसे पहले अपन यहीं पे इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो मैं चलता हूँ यहाँ पे और यहाँ से मैं सिंपली इस चीज़ को सेलेक्ट करके देखते हैं, या फिर अपन चलते हैं यहीं पे क्योंकि वो काफ़ी कोएगुलेट हो जाएगा। तो एक नया page limit reached, okay. So सबसे पहले मैं थोड़ा सा डिलीट कर देता हूँ एक दो पेज ताकि अपन नया पेज ले पाएँ। ठीक है, ठीक है, इस चीज़ को हम देखते हैं। तो क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं दो चीज़ को मैं कॉपी यहाँ से करता हूँ, दो एग्जाम्पल को। अब इसको समझते हैं, सबसे पहले हॉर्स वाले को समझते हैं। ठीक है, तो हमारे पास जो वर्ड वन है, है ना, दो पैरामीटर ये ले रहा था ना, वर्ड वन और एक वर्ड टू, और हमें तीन ही ऑपरेशन करना है। पहला, या तो आप इंसर्ट कर सकते हो, या तो आप डिलीट कर सकते हो, या तो आप रिप्लेस कर सकते हो। क्लियर है? तो जो हमारे पास पहला वर्ड है दैट इज हॉर्स, और या फिर मैं इसको थोड़ा कैपिटल में लिखूं।
और दूसरा वर्ड है that is R O S, ठीक है। अब आपको जो ये हॉर्स है इसको आपको मैनिपुलेट करके, इसको आपको मॉडिफाई करके आपको आर ओ एस बनाना है। कैसे करेंगे? तो हमारे पास तीन ही ऑपरेशन है और सबसे मिनिमम ऑपरेशन होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप कुछ भी कर रहे हो, ठीक है। अभी इस चीज़ को समझते हैं। देखो सबसे पहले अपन क्या कर सकते हैं, पह-, पहला जो सॉल्यूशन हमारे माइंड में आ सकता है कि मैं क्या करूं कि एच को डिलीट कर दूं, तो एक पहला ऑपरेशन एच को डिलीट कर दिया, दूसरा ऑपरेशन ओ को भी डिलीट कर दूं, आर को यहीं रहने देता हूं, एस को रिप्लेस कर दूं किस चीज़ से, ओ से, क्योंकि हमें आर के बाद ओ चाहिए, तो इसको रिप्लेस कर देना, कर देते हैं अपन ओ से, तो हमें मिल गया आर ओ। और उसके बाद ई को अपन क्या कर सकते हैं, ई को अपन डिलीट कर सकते हैं, सॉरी, या फिर आप ई को क्या कर दो, रिप्लेस कर दो, ई को आप रिप्लेस कर दो किस चीज़ से, एस से, ठीक है। तो जो हमारा, अब देखो इसको हमने डिलीट कर दिया तो ये तो हट गया, इसको हमने डिलीट कर दिया ये भी हट गया, और एस को हमने, एस को हमने ओ से रिप्लेस कर दिया तो ये एस हट गया और यहाँ पे ओ आ गया, और ई को हमने एस से रिप्लेस कर दिया तो हमारे, हमें क्या मिल गया, आर ओ एस। पर इस चीज़ को करने के लिए हमें कितना ऑपरेशन परफॉर्म करना पड़ा, तो हमें बेसिकली चार ऑपरेशन परफॉर्म करने पड़े, delete, delete, replace and replace, ठीक है, चार ऑपरेशन हमें परफॉर्म करने पड़े, ठीक है। दूसरा तरीका अपन देखते हैं, H O R S E and R O S, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं अपन, एच को मैं रिप्लेस कर देता हूं, एच को मैं क्या करता हूं, रिप्लेस कर देता हूं किस चीज से, आर से, ठीक है। ओ को मैं वैसे ही छोड़ देता हूं और उसके बाद मैं क्या कर देता हूं, आर को भी मैं डिलीट कर देता हूं, ठीक है, और एस को ऐसे ही छोड़ देता हूं और ई को मैं क्या कर देता हूं, डिलीट कर देता हूं। तो अभी ये क्या हमें आउटपुट दे रहा है, तो देखो एच को तो मैंने आर से रिप्लेस कर दिया तो एच हमारा बन गया आर, ओ जैसे के तैसे था, और आर को तो मैंने डिलीट कर दिया, उसके बाद एस है और ई को मैंने डिलीट कर दिया। तो हमने कितना ऑपरेशन परफॉर्म किया यहाँ पे, हमने बेसिकली तीन ऑपरेशन परफॉर्म किया, रिप्लेस, डिलीट एंड डिलीट। तो हमने यहाँ पे तीन ऑपरेशन परफॉर्म किया, तो हमारा आउटपुट आना चाहिए, मतलब अभी के लिए हमारा जो, जो आउटपुट है दैट इज थ्री, मतलब मिनिमम जो हमने ऑपरेशन परफॉर्म करे दैट इज थ्री, और थ्री ऑपरेशन परफॉर्म करके हमने जो वर्ड टू जो रिक्वायर्ड था that is R O S, वो उस चीज़ को हम लोग क्या कर पाए, अचीव कर पाए। तो यहाँ पे ना कि चार होगा, आपके पास बहुत सारे मेथड्स होंगे जिसके थ्रू आप हर्स को आर ओ एस बना सकते हो, पर कोई सेंस नहीं बनता है।
बंद वहाँ पे आपको क्या होना चाहिए कि सबसे मिनिमम जो ऑपरेशन है ये हमारा आउटपुट होना चाहिए। ऐसे भी आप कर सकते हो कि आपके पास अगर H O R S E है तो आप क्या कर दो, आप इसको भी डिलीट कर दो, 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 ठीक है। और उसके बाद आप क्या कर दो, एक आर को इंसर्ट कर दो, एक आर को इंसर्ट कर दो और उसके बाद एक ओ को इंसर्ट कर दो और एक आ, उसके बाद आप एक एस को इंसर्ट कर दो। तो ऐसे भी आपने हॉर्स को क्या किया, आर ओ एस बना दिया, पर आपके आप आपने कितना ऑपरेशन परफॉर्म किया, आपने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आपने आठ ऑपरेशन परफॉर्म किया। तो आप डिफरेंट ऑपरेशन परफॉर्म करके आप आर ओ एस बना सकते हो, पर हमें जो आउटपुट चाहिए that should be minimum. Clear है? तो यहाँ पे भी हमारा जो क्वेश्चन बोल रहा है वो यही बोल रहा है कि given two string word one and word two, return the minimum number of operation required to convert word one to word two. और हमारे पास क्या क्या ऑपरेशन है, that is insert, delete and replace. Clear है? तो हमारा जो मिनिमम आंसर आएगा that is four three eight, इनमें से मिनिमम कौन सा है, दैट इज थ्री. ठीक है, तो ये बेसिकली ये लॉजिक है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का। ठीक है, और थोड़ा सा देखते हैं दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। सो दूसरा क्वेश्चन है हमारा, इंटेंशन को हमें एग्जीक्यूशन बनाना है। तो हमारे पास है इंटेंशन और इसको हमें बनाना है एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूशन। ठीक है, तो क्या हम कर सकते हैं, तो आई को क्या मैं रिप्लेस कर दूं और यहाँ पे हमारा आउटपुट क्या आ रहा है, तीन आ रहा है। क्लियर है? अब क्या कर सकते हैं अपन, आई को मैं क्या कर सकता हूँ, रिप्लेस कर सकता हूँ ई से। तो आई को मैंने रिप्लेस कर दिया ई से। उसके बाद एन है, एन को मैं रिप्लेस कर देता हूँ, एन को मैं रिप्लेस कर देता हूँ एक्स से, क्योंकि ई एक्स हमारा हो गया। टी को मैं क्या करता हूँ, डिलीट कर देता हूँ, क्योंकि टी का हमें यूज़ नहीं है। उसके बाद ई आ रहा है, ई को रहने देते हैं क्योंकि ई एक्स के बाद हमें ई चाहिए। और जो एन है, एन को मैं क्या कर देता हूँ, डिलीट कर देता हूँ, क्योंकि इसका, या फिर एन को अपन क्या कर सकते हैं, सी से अपन क्या कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं। तो एन को मैंने सी से रिप्लेस कर दिया। उसके बाद एन के बाद मैं क्या कर सकता हूँ, एक मिनट, इंटेंशन यहाँ पे टी होना चाहिए, I N T E N T I O N. ठीक है, तो ठीक है, यहाँ पे हमारे पास टी आई ओ एन हो गया। ठीक है, तो एक दो तीन चार, और हमें आंसर क्या आंसर है, टी आई ओ एन, एक minute, I N T E N T I O N, और यहाँ पे है E X E C U T I O N. तो हमें यहाँ पे क्या मिल रहा है, ई मिल रहा है, एक्स मिल रहा है, और उसके बाद ई एक्स टी को हमने डिलीट कर दिया, उसके बाद ई मिल रहा है, और एन को हमने रिप्लेस कर दिया सी से, E X E C T I O N. नहीं, हमें और एक यू चाहिए ना, सी के बाद हमें क्या चाहिए, यू चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, एक इंसर्ट कर देंगे किसको, यू को। तो हमें सी के बाद क्या मिल जाएगा, यू मिल जाएगा। क्लियर है, आप समझ पा रहे हो? तो यहाँ पे हमें कितना आउटपुट, सॉरी कितना ऑपरेशन परफॉर्म करना पड़ा, एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच ऑपरेशन हमें यहाँ पे परफॉर्म करना पड़े, पड़े और ये हमारा सॉल्यूशन हो गया, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, आप और भी आ, बहुत सारे तरीका यूज कर सकते हो। जैसे हमारे पास ये इंटेंशन है, ठीक है, ओहो सॉरी, यहाँ पे बार बार मैं N T I O N, अब मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, या तो आप क्या कर दो, इसको भी, इसको डिलीट कर दो, या इसको आप क्या करो ई से रिप्लेस कर दो, एन को आप एक्स से रिप्लेस कर दो, और इसको आप रिप्लेस कर दो ई से, इसको आप रिप्लेस कर दो सी से, और इसको आप रिप्लेस कर दो E X E C U से, और एक दो तीन चार पाँच, और उसके बाद इसको ऐसे ही रहने दो टी आई ओ एन। ये भी हमारा एग्जीक्यूशन बन गया E X E C U T I O N. तो यहाँ पे भी हमें कितना ऑपरेशन करना पड़ा, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे भी हमें पाँच ही ऑपरेशन करना पड़ा। तीसरा सोल्यूशन आप क्या है कि आप पूरे इंटेंशन को क्या कर दो, डिलीट कर दो, पूरी इंटेंशन को आप क्या कर दो, डिलीट कर दो। तो इसको भी डिलीट कर दिया, इसको भी डिलीट डिलीट डिलीट, सबको आपने डिलीट कर दिया, और उसके बाद एक एग्जीक्यूशन आपने इंसर्ट कर दिया। वो काफ़ी कॉस्टली पड़ेगा और उसका मेरे को ऐसा लगता है कि उसका ऑपरेशन समथिंग अराउंड बारह ऑपरेशन शायद वो परफॉर्म करना पड़ेगा। पर हमें कौन सा चाहिए, हमें मिनिमम चाहिए। तो मिनिमम जो हमारा ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है वर्ड वन को वर्ड टू बनाने में, दैट इज बेसिकली फाइव, ठीक है। तो इस टाइप से इसमें भी आप डिफरेंट डिफरेंट मेथड से कर सकते हो, बशर्ते आपका जो आंसर आना चाहिए दैट शुड बी मिनिमम, ठीक है। और भी हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन कुछ, सॉरी और भी कुछ एग्जांपल हम सॉल्व करते हैं यहाँ पे, ठीक है, ताकि और आप बेहतर तरीके से इस चीज़ को समझ पाओ। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको, यहाँ पे मैं दो एग्जांपल और लेता हूँ, ठीक है। अब मेरे को क्या सॉल्व करना है, मेरे को किटेन है K I double T E N, kitten को हमें बनाना है sitting, S I double T I N G, ठीक है। अब हम किस टाइप से सॉल्व कर सकते हैं इसको, तो देखो ध्यान से आप देखो, डबल टी यहाँ पे है, डबल टी यहाँ पे है, तो एक काम कर सकते हैं, के को मैं रिप्लेस कर सकता हूँ एस से, ठीक है, आई को मैं छोड़ देता हूँ वैसे ही, डबल टी को ऐसे ही छोड़ देता हूँ, और इस ई को मैं रिप्लेस कर देता हूँ आई से, ठीक है, एन को ऐसे ही छोड़ देता हूँ, और यहाँ पे लास्ट में मैं क्या कर सकता हूँ, एक जी में क्या कर सकता हूँ, इंसर्ट कर सकता हूँ। तो अगर मैं इसको अब देखूँ तो के को मैंने रिप्लेस कर दिया एस से, आई अपने जगह पे है, टी अपने जगह पे है, टी अपने जगह पे है, इस ई को हमने रिप्लेस कर दिया है आई से, इस एन, ये एन अपने जगह पे है और उसके बाद हमने इंसर्ट कर दिया है जी को, S I double T I N G. तो वर्ड वन से हमने वर्ड टू बना लिया है तीन ऑपरेशन परफॉर्म करके, that is replace, replace and insert. ठीक है, तो इसका आंसर आ जाएगा तीन। दूसरा तरीका आपके पास क्या है, ये, ये है कीटन और ये है सीटिंग। ठीक है, तो आपके पास दूसरा तरीका क्या है कि आप किसी भी तरीके से आप जा सकते हो। आ, आप के को क्या कर दो, आप डिलीट कर दो। ठीक है, आप आई को क्या कर दो, डिलीट कर दो, तो बचा क्या, डबल टी ई एन। अब इसके पहले आप क्या कर सकते हो, एस और आई को क्या कर सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ इंसर्ट, जिसका कोई सेंस नहीं बनेगा। ठीक है, पर हाँ इस टाइप से अपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एस को इंसर्ट कर दिया और फिर हमने इंसर्ट कर दिया आई को। ठीक है, उसके बाद डबल टी को ऐसे ही छोड़ देते हैं। ई को मैं क्या कर देता हूँ, रिप्लेस कर देता हूँ आई से। ठीक है, एन को मैं वैसे ही छोड़ देता हूँ और एन के बाद मैं एक इंसर्ट कर देता हूँ जी। ठीक है, तो अभी हमारा जो, जो हमारा आउटपुट बनेगा that is के को हमने रिप्लेस डिलीट कर दिया, आई को डिलीट कर दिया, उसके बाद टी के पहले हमने दो चीज़ इंसर्ट किया, दैट इज एस आई. उसके बाद टी टी को, टी टी तो ऐसे ही है अपनी जगह पे, उसके बाद ई को हमने रिप्लेस कर दिया आई से और एन अपने जगह पे है और जी हमने क्या कर दिया, इंसर्ट कर दिया। ऐसे भी हमने कीटेन, कीटेन को क्या बना दिया, सीटिंग बना दिया। वर्ड वन से हमने वर्ड टू को जनरेट कर दिया। पर यहाँ पे ऑपरेशन कितना लगा, हमारे पास ऑपरेशन लगा एक दो तीन चार पाँच छः, छः ऑपरेशन लगा है यहाँ पे। और यहाँ पे कितना ऑपरेशन लग रहा था, यहाँ पे तीन ऑपरेशन लग रहा था। तो मिनिमम कौन सा है, मिनिमम तीन वाला है, तो हमारा आंसर होना चाहिए थ्री। मतलब आपको मिनिमम ऑपरेशन क्या करना है, फॉलो करना है। अब नेक्स्ट हमारा पास एग्जाम्पल है फ्लॉ। फ्लॉ को हमें लॉन में चेंज करना है, काफ़ी सिंपल है। आपके पास क्या सॉल्यूशन हो सकता है, या तो आप, हाँ सबसे पहला इंपॉर्टेंट सॉल्यूशन, एफ को मैं क्या कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ, एल को वैसे ही छोड़ दो, ए को वैसे ही छोड़ दो, डब्ल्यू को वैसे ही छोड़ दो और यहाँ पे इंसर्ट कर दो एन को। तो एफ तो डिलीट हो गया, एल ए डब्ल्यू और डब्ल्यू के बाद हमने एन को क्या किया है, इंसर्ट किया है। तो हमने कितना ऑपरेशन किया, एक डिलीट का ऑपरेशन किया और एक इंसर्ट का ऑपरेशन किया। तो बेसिकली हमारे पास दो ऑपरेशन है, that will be our output. और भी तरीके हैं, आप क्या कर सकते हो, आप, आप, आप यहाँ पे F L, F L A W है, तो आप क्या करो, एफ को डिलीट कर दो और एल को भी आप डिलीट कर दो, है ना, पर कोई सेंस नहीं बनेगा। एल को भी आपने डिलीट कर दिया और उसके बाद फिर आपने क्या कर दिया, इंसर्ट कर दिया किसको, एल को, और ए डब्ल्यू वैसे ही छोड़ दिया और यहाँ पे आपने एन को इंसर्ट कर दिया। ठीक है, तो अभी भी ये क्या बन गया, आपने एफ को डिलीट कर दिया था, उसके बाद एल को डिलीट कर दिया था, उसके बाद आपने एल इंसर्ट किया, तो यहाँ पे आप, हमारे पास आंसर आ रहा है एल, और उसके बाद ए डब्ल्यू वैसे ही है, ए डब्ल्यू वैसे ही है और यहाँ पे आपने एन को इंसर्ट किया तो ये भी हमारा फ्लॉ से लॉन बना रहा है, राइट। पर यहाँ पे हमारे हमने हमें कितना ऑपरेशन परफॉर्म करना पड़ेगा, दैट इज एक दो तीन चार ऑपरेशन परफॉर्म करना पड़ रहा है। तो चार ऑपरेशन परफॉर्म करके वर्ड टू बनाना कि दो ऑपरेशन वर्ड परफॉर्म करके वर्ड टू बनाया, दोनों में से मिनिमम कौन सा है, that is the first one. तो हमारा आंसर आना चाहिए दो। क्लियर है? उसी तरीके से हमारे पास कुछ और सॉल्यूशन है, सॉरी हमारे पास इनपुट और आउटपुट है। जैसे ए बी सी डी को हमें ई एफ जी एच बनाना है, क्या कर सकते हो, मिनिमम चार, मतलब कैसे, आप ए को रिप्लेस करो ई से, बी को रिप्लेस करो एफ से, सी को रिप्लेस करो जी से और डी को रिप्लेस करो एच से। दूसरा सॉल्यूशन क्या है, आप ए बी सी डी चारों को डिलीट करो, so delete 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 delete, उसके बाद आप चार बार इंसर्ट लगाओ, that is insert E, insert F, insert G and insert H. तो टोटल हमारे पास कितने ऑपरेशन यहाँ पे हो गए, टोटल हमारे पास आठ ऑपरेशन हो गए, चार डिलीट के और चार इंसर्ट के। तो हमारा जो पहला सॉल्यूशन था दैट इज ए को रिप्लेस करना ई से, बी को रिप्लेस करना एफ से, सी को रिप्लेस करना जी से, डी को रिप्लेस करना एच से। पहला वाला जो हमारा सॉल्यूशन था उसमें हमारा हमने सिर्फ चार ऑपरेशन फॉलो करा, और जो दूसरा वाला सॉल्यूशन है जिसमें इसमें हम क्या कर रहे हैं, आठ ऑपरेशन फॉलो कर रहे हैं, चार बार डिलीट और चार बार इंसर्ट। तो हमारा सॉल्यूशन क्या होना चाहिए, हमारा आंसर होना चाहिए फोर, मिनिमम वन, ठीक है। अच्छा, एबीसी को हम एबीसी किस टाइप से बना सकते हैं, कुछ भी नहीं करना है हमें, कोई इंसर्ट, कोई रिप्लेस और कोई डिलीट नहीं करना है, तो हम यहाँ पे मिनिमम जो ऑपरेशन होगा दैट इज जीरो. दूसरा सॉल्यूशन, आप एबीसी को डिलीट कर दो और फिर एबीसी लिख दो, ठीक है। तो टोटल छः ऑपरेशन लेंगे, पर जीरो और छः में कौन सा छोटा है, जीरो है, तो ये हमारा आंसर हो गया जीरो। और इसका सॉल्यूशन ऐसे है जो जो मैं आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। पर आप पहले खुद से कोशिश करो इस चीज़ को सॉल्व करने का, ठीक है। तो अभी के लिए ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो अभी मैं सिर्फ पांच क्वेश्चंस को ही रखता हूँ। पांच क्वेश्चन और मैंने डेवलप कर रखे हैं, बस अभी मैं उसका कोडिंग कर रहा हूँ। जैसे ही वो कोडिंग मेरा परफॉर्म हो जाएगा पांचों के लिए और सारे टेस्ट केसेस पास हो जाएंगे, तो मैं उसको भी मैं क्या करूँगा, आपके साथ शेयर करूँगा। तो आपको एक ओवरऑल आइडिया मिला होगा कि किस टाइप का क्वेश्चन हमारा पीपी एक्सपेक्ट कर सकता है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि यही क्वेश्चंस आएंगे, मैं ये बोल रहा हूँ कि इसी टाइप के क्वेश्चंस Power Programmer में क्या हो जा सकता है, पूछा जा सकता है। इससे थोड़ा सा उन्नीस या बीस होगा, पर जो मेन कोर कंसेप्ट है बेसिकली यही है। तो आपको जो लैंग्वेज है उस पर काफ़ी अच्छा पकड़ होना चाहिए और थोड़ा सा डीएस, स्टैक, मैप ये सब का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। तो अगला जो पांच क्वेश्चन है बेसिकली उसमें हम ट्री और मैप का भी और स्टैक वगैरह का भी यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो होप करता हूँ कि आपको डेफिनेटली ये जो सिर ये वीडियो है आपको पसंद आया होगा, आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको सब कुछ अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इससे मेरा थोड़ा सा मोटिवेशन अप होता है। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी डाउट है इससे रिलेटेड, इस क्वेश्चंस के रिलेटेड या पीपी के रिलेटेड, तो आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में उस चीज़ को आप पूछ सकते हैं। Thank you so much.